अगस्त 2023 में कई कारें लॉन्च होने वाली है, जिसमें से अधिकतर मॉडल लग्जरी सेगमेंट में से है। टाटा मोटर्स मौजूदा पंच का सीएनजी वर्जन लाने वाली है तो टोयोटा एक नई एमपीवी लॉन्च करने वाली है। मर्सिडीज बेंज, वॉल्वो, ऑडी जैसी कंपनियाँ भी कारें लाने वाली है। एक टाटा पंच सीएनजी, इसे ऑटो एक्सपो के दौरान पेश किया गया था। टाटा पंच कंपनी की चौथी सीएनजी मॉडल है जिसे अगस्त के शुरुआत हफ़्ते में लाया जा सकता है। इसमें एक दशमलव दो लीटर पेट्रोल इंजन दिया जाएगा और इसके साथ पाँच स्पीड मैनुअल गियरबॉक्स मिलेगा। पेट्रोल मोड में यह इंजन छियासी एचपी का पावर व 113 न्यूटन मीटर का टार्क प्रदान करता है। वहीं सीएनजी मोड में यह इंजन सतहत्तर एचपी का पावर व सत्तानवे न्यूटन मीटर का टार्क प्रदान करता है। टाटा पंच सीएनजी लॉन्च के बाद हुंडई एक्स्टर सीएनजी को टक्कर देगी। दो, नई Mercedes Benz GLC, Mercedes Benz दूसरी जनरेशन जीएलसी एसयूवी को 9 अगस्त को लॉन्च करने वाली है। इसे ग्लोबल स्तर पर पिछले साल लाया गया था। इसे जीएलसी 300 पेट्रोल तथा जीएलसी 220 डी डीजल के विकल्प में उपलब्ध कराया जाएगा। इस एसयूवी का इंटीरियर नए सी क्लास जैसा रखा जाएगा। इसमें दो बड़े स्क्रीन, पहला 12.3 इंच का डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर तथा दूसरा 11 9 इंच का टच स्क्रीन इंफोटेनमेंट सिस्टम दिया जाएगा। इसके साथ इसमें ढेर सारे फीचर्स व उपकरण दिए जाएँगे। तीन ऑडी क्यू आठ ई ट्रान, ऑडी इस कार को 18 अगस्त को लॉन्च करने वाली है। यह मौजूदा ई ट्रान का फेसलिफ्ट वर्जन है। ऑडी क्यू आठ ई ट्रान को 50 व 55 ट्रिम में उपलब्ध कराया जाएगा, जो कि क्रमशः व बैटरी विकल्प के साथ आती है। चार टोयोटा रुमिया, टोयोटा भारत में एक छोटी एमपीवी रुमिया लाने वाली है जो कि मारुति सुजुकी की अर्टिगा पर आधारित है। यह वर्तमान में दक्षिण अफ्रीका जैसे बाजार में बेची जा रही है और इसका निर्माण व सप्लाई मारुति सुजुकी करती है। पाँच वॉल्वो सी चालीस रिचार्ज, वॉल्वो भारत में अपनी दूसरी ईवी सी चालीस रिचार्ज लॉन्च करने वाली है और इसकी डिलीवरी सितंबर से शुरू होगी। इस इलेक्ट्रिक कार में डुअल मोटर सेटअप दिया गया है जो 408 bhp का पावर व 660 न्यूटन मीटर का टार्क प्रदान करती है।